जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CRPF कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2023 की जो 9212 पोस्टें निकाली गई हैं उसकी सैलरी स्लिप यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आपको सैलरी कितनी मिलेगी। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने CRPF कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2023 में फॉर्म को अप्लाई किया है 9212 पोस्टों के लिए, तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक अवश्य देखना, क्योंकि हम आपको इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आपको CRPF कांस्टेबल ट्रेड्समैन में सैलरी कितनी मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे बस एक बात कहना चाहता हूं कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो आपका बेसिक पे होगा वो इक्कीस हज़ार सात सौ आपका यहाँ पे बेसिक पे होगा। लेवल थ्री के तहत यहाँ पे दो हज़ार ग्रेड पे आपका होने वाला है। यहाँ पे आपको जो एच आर ए मिलेगा वो एक्स सिटी के लिए सत्ताईस परसेंट एच आर ए आपको दिया जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आप बेसिक पे देखेंगे अपना, तो बेसिक पे यहाँ पे आपका इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये दिया गया है। डीए की बात की जाए तो चौंतीस परसेंट आपको डीए मिलेगा, जो कि सात हज़ार तीन सौ अठहत्तर रुपये आपका डीए बनेगा। इसके बाद एचआरए दिया जाएगा क्लास एक्स सिटी के लिए सत्ताईस परसेंट, टोटल मिलाकर के यहाँ पे सत्ताईस परसेंट अगर आपको दिया जाएगा बेसिक पे का तो पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ रुपये बनेगा। यहाँ पे आपको टीए मिलेगा, जिसे हम ट्रैवलिंग अलाउंसेस कहते हैं, जो कि छत्तीस सौ रुपये यहाँ पे आपको दिया जाएगा। इसके बाद टीए ऑन डीए आपको मिलता है, यानी कि डीए ऑन टीए, जो कि बारह सौ चौबीस रुपये आपको दिया जाएगा। और जो आपकी ग्रॉस सैलरी बनेगी वो उनतालीस हज़ार सात सौ इकसठ रुपये सैलरी बनेगी इन हैंड। तो जो आपके अकाउंट में ग्रॉस सैलरी आएगी वो यहाँ पे इतनी आएगी उनतालीस हज़ार सात सौ इकसठ। इसमें से कुछ डिडक्शन भी होगा, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि अड़तीस हज़ार से उनतालीस हज़ार के बीच में आपकी सैलरी के अकाउंट में इतनी सैलरी आएगी।
आपके।
I hope so आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इसके अलावा आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.